Kaal Ka Parichaye और भेद। बच्चों, इस मॉड्यूल में आप सीखेंगे कि काल किसे कहते हैं, काल के कितने भेद होते हैं। बहुत पुरानी बात है। एक बार राजकुमार आदित्य अपने मित्र अर्जुन के साथ जंगल की सैर को निकले। अर्जुन, आज मौसम कितना अच्छा है। हरे भरे पेड़, बहता हुआ पानी, भागते हुए हिरण, फुदकते हुए खरगोश, उड़ते हुए पक्षी, सब कितने प्यारे लग रहे हैं। हाँ आदित्य, यह सब देखकर मन प्रसन्न हो जाता है। अचानक उन्हें कहीं से कराहने की आवाज सुनाई दी और आदित्य ने सारथी को रथ रोकने का आदेश दिया। सारथी, रथ रोको।
आह, आह, कोई मेरी मदद करो।
अरे अर्जुन, क्या तुमने कराहने की आवाज सुनी? हाँ आदित्य, मुझे लगता है कि यह आवाज उन झाड़ियों के पीछे से आ रही है। आओ चलकर देखते हैं, हो सकता है कि किसी को हमारी सहायता की जरूरत हो। आदित्य और अर्जुन रथ से उतरकर झाड़ियों के पीछे जाते हैं। वहां उन्हें एक कमजोर व्यक्ति जमीन पर लेटा हुआ दिखाई देता है। हे देव, आप कौन हैं और यहाँ क्यों पड़े हैं? आपकी यह दशा किसने की है?
बच्चों, मेरा नाम काल है और मेरी यह दशा मेरे तीन रूपों के खोने के कारण हुई है।
हे देव, मैं आपकी बात नहीं समझा। क्या आप अपना विस्तार से परिचय देंगे?
बच्चों, मेरा यानी काल का सामान्य अर्थ है समय। क्रिया के जिस रूप से उसके करने या होने के समय का बोध होता है उसे काल कहते हैं। जैसे शाश्वत पढ़ता था, शाश्वत पढ़ता है, शाश्वत पढ़ेगा। उपरोक्त तीनों वाक्यों में पढ़ता था क्रिया शब्द से बीते समय का, पढ़ता है क्रिया शब्द से चल रहे समय का, वह पढ़ेगा क्रिया शब्द से आने वाले समय का बोध होता है।
ओह, अब समझे कि काल किसे कहते हैं, लेकिन आपकी यह दशा कैसे हुई?
बच्चों, मेरे यानी काल के तीन भेद होते हैं, भूतकाल, वर्तमान काल तथा भविष्यत काल। क्रिया के जिस रूप से कार्य के बीते हुए समय में होने का बोध हो उसे भूतकाल कहते हैं। जैसे राम ने रावण को मारा था, हिरण भाग गए। क्रिया के जिस रूप से कार्य के चल रहे समय में होने का बोध हो उसे वर्तमान काल कहते हैं। जैसे पक्षी उड़ रहे हैं, नदी बह रही है। क्रिया के जिस रूप से कार्य के आने वाले समय में होने का बोध हो, उसे भविष्यत काल कहते हैं। जैसे पेड़ पर मीठे फल लगेंगे, आज तेज वर्षा होगी। बच्चों, मेरे ये तीनों भेद मुझसे अलग होकर अपने अपने भेदों को ढूँढने चले गए हैं। उनके बिना मेरी यह दशा हो गई है। अब जब तक मेरे तीनों भेद अपने भेदों के साथ वापस नहीं लौटेंगे, तब तक मैं स्वस्थ नहीं हो सकता।
हे कालदेव, क्या आपके भेदों के भी भेद होते हैं?
हाँ बच्चों, मेरे प्रत्येक भेद के भी भेद हैं, लेकिन तुम्हें उनके बारे में तभी पता चलेगा जब तुम मेरे प्रत्येक भेद से मिलोगे।
तो ठीक है कालदेव, हम तुम्हारे तीनों भेदों को ढूंढ कर लाएँगे और तुम्हें फिर से ठीक करेंगे।
बच्चों, यह अंगूठी रखो, यह तुम्हें तीनों कालों में लेकर जाएगी। इससे तुम मेरे भेदों को अच्छी तरह से पहचान लोगे।
धन्यवाद कालदेव, हम जल्दी ही लौट आएँगे। अर्जुन, क्या तुम मेरे साथ चलोगे? हाँ आदित्य, आओ चलें। इसके बाद आदित्य और अर्जुन काल के भेदों का पता लगाने चले गए। आइए दोहराएँ। बच्चों, इस मॉड्यूल में आपने सीखा कि काल का सामान्य अर्थ है समय। क्रिया के जिस रूप से उसके करने या होने के समय का बोध होता है, उसे काल कहते हैं। काल के तीन भेद होते हैं, भूतकाल, वर्तमान काल तथा भविष्यत काल। क्रिया के जिस रूप से कार्य के बीते हुए समय में होने का बोध हो, उसे भूतकाल कहते हैं। क्रिया के जिस रूप से कार्य के चल रहे समय में होने का बोध हो, उसे वर्तमान काल कहते हैं। क्रिया के जिस रूप से कार्य के आने वाले समय में होने का बोध हो, उसे भविष्यत काल कहते हैं।